fountain pain की निप बहुत ही महीन और नाजुक होती है यह इतनी महीन होती है कि आप इसे खुली आँखों से नहीं देख सकते लेकिन microscope के नीचे आप इसकी हर बारीकी को देख सकते है microscope में माचिस की तीली की जटिलसन रचना को देखने पर इसमें लाल फॉस्फोरस का लेप लगा होता है जो रगणे पर गर्शन से जलता है और आग लगाता है microscope में शारपंगा के बलेड की भार को देखने पर यह धार बहुत ही तेज दिखाई देती है जो कि आई पेंसल की नोग को आसानी से काट देती है microscope के नीचे आप लाइटर की जटलसन रचना को देख सकते है लाइटर में एक छोटा सा पत्थर होता है जिसे फ्लिंट कहा जाता है जब आप लाइटर के पहे को भुमाते हैं तो यह पत्थर स्टील के टुकड़े से रगड़ता है और चिंगारियां पैदा करता है यह चिंगारियां गयास को जला देती है और आग लग जाती है माइकरोस को के नीचे आप स्ट्रॉबेरी के बीजों को देख सकते हैं यह बीज बहुती छोटे और नाजुत होते हैं लेकिन वे ही हैं जो स्ट्रॉबेरी को उसके अध्विती एस्वाद और बनावट देते हैं